Hello everyone, welcome to School Diaries. आज करते हैं Class 2 की इंग्लिश की पढ़ाई। 1 से लेकर 3 तक हमने कर लिया था। आज करेंगे एक poem a motherless soft lambkin. So देखिए ये है आपका पोएम। पोएम का नाम है a motherless soft lambkin. तो देखिए मदरलेस का मतलब क्या है? मदर तो हमें पता है मम्मी है ना, लेस मतलब मम्मी नहीं है। तो ये एक लैम्पकिन के बारे में है जिनकी मम्मी नहीं है। मदरलेस मतलब उसकी माँ नहीं है। सॉफ्ट लैम्पकिन, सॉफ्ट इसलिए बोला है क्योंकि वो बहुत छोटा सा है, क्योंकि वो एक छोटा सा लैम्पकिन है। लैम्पकिन कौन है? ये भेड़ का बच्चा, ठीक है। ये जो लैम्प का बेबी है ना, ये है लैम्पकिन, ठीक है। तो इसको बोला है सॉफ्ट लैम्पकिन, इसकी माँ नहीं है। मदरलेस मतलब मम्मी नहीं है, ठीक है। तो ये इस लैम्पकिन के बारे में है ये पोएम। तो चलिए सबसे पहले पोएम को एक बार रीड करते हैं, रिसाइट करते हैं। A motherless soft lambkin along upon a hill, no mother's fleece to shelter him and wrap him from the cold. I'll run to him and comfort him, I'll fetch him that I will. I'll care for him and feed him until he is strong and bold, until he is strong and bold, until he is strong and bold. So ये आपका पोएम है और पोएम के पोएट का नाम क्या है? देखिए क्रिस्टीना जी रोसेटी। तो ये है पोएट जिन्होंने ये पोएम लिखी है, तो इनका नाम भी आपको रीड करना है, ठीक है। सो अब देखते हैं इसका मतलब। इसका मतलब क्या है? सो देखिए मदरलेस सॉफ्ट लैम्पकिन मतलब छोटी सी एक, छोटा सा एक भेड़ का बच्चा जिसकी माँ नहीं है, ठीक है। अब मदरलेस सॉफ्ट लैम्पकिन उसके बारे में बता रहे हैं। अलॉन्ग अपॉन अ हिल मतलब हिल मतलब आपको पता है ना, छोटा सा एक पहाड़। माउंटेन मतलब जो बहुत ऊंचा होता है, ठीक है। पर हिल मतलब छोटा सा पहाड़ जो उतना ऊंचा नहीं होता जितना कि बहुत बड़े पर्वत होते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ रहता था? ये जो छोटा सा लैम्पकिन है ना, जो भेड़ का बच्चा है, वो कहाँ रहता था? वो हिल में रहता था, एक छोटे से पहाड़ के ऊपर रहता था। No mother's fleece to shelter him मतलब नो मदर मतलब उसकी माँ नहीं है जो कि उसे फ्लीस दे सके उसके शेल्टर के लिए। शेल्टर मतलब उसको एक, उसको एक सहारा देने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए उसकी माँ नहीं है, उसकी माँ का फ्लीस। फ्लीस मतलब जैसे कि देखिए उसकी माँ का जो वूलन बॉडी है, जैसे कि अगर उसकी माँ होती तो उसके माँ के बॉडी में बहुत सारा वूल होता, जो उनके बाल होते हैं ना बॉडी में, हाँ, तो उससे क्या होता है, अगर वो अपनी माँ के साथ जाकर हग करता तो उसे बहुत गर्मी मिलती, बहुत राहत मिलती, बहुत अच्छा लगता है ना मम्मी के साथ हग करने से। तो उसी तरीके से ये जो लैम्पकिन है वो भी अपनी मम्मी को मिस कर रहा होगा, है ना, क्योंकि इसकी माँ नहीं है उसे प्रोटेक्ट करने के लिए, उसे शेल्टर देने के लिए, यानी उसे एक सहारा देने के लिए, ठीक है।
And wrap him from the cold, यानी जब कोल्ड होता है, जब सर्दी होती है, तो देखिए उसकी माँ नहीं है कि उसे रैप करे। रैप करना मतलब उसे कवर करने के लिए, जैसे मम्मी आपको हक करती है, आपकी पूरी बॉडी को कवर करके हक कर लेती है, है ना, तो आपको बहुत गर्मी मिलती है, माँ, एक माँ का प्यार आपको मिलता है, है ना। तो उसकी माँ नहीं है जो उसे रैप करे, उसे ओढ़े अपने बॉडी से, ठीक है, ताकि वो कोल्ड से बच जाए। बाहर बहुत सर्दी है तो उसकी माँ नहीं है उसे हग करके उसे गर्मी देने के लिए, ठीक है, उसे कवर करके कि उसकी बॉडी को गर्म रखे, ऐसे उसकी माँ नहीं है LAMPKIN की। तो ये देखिए क्रिस्टीना जो है ना, जो पोएट है, वो बोल रही है कि मेरा मन हो रहा है क्या कि आई रन टू हिम, कि मुझे मन हो रहा है कि मैं उसके पास भागूं, एंड कंफर्ट हिम, मैं उसे कंफर्ट दूँ, मतलब उसे बहुत अच्छा फील कराऊँ, उसे कंफर्टेबल रखूँ ताकि उसे अपनी माँ की कमी महसूस ना हो। I'll fetch him that I will. I'll fetch him मतलब मैं उसको दूंगी, मैं वो सब कुछ दूंगी जो एक माँ अपने बेबी को दे सकती है, है ना। तो वो, वो बोल रही है कि मैं उसे सब कुछ देना चाहती हूँ जो वो अपनी माँ से मिस कर रहा होगा, ठीक है। तो फेच हिम मतलब सब कुछ देना जो भी उससे हो सके, किससे, क्रिस्टीना से। तो क्रिस्टीना पोएट है ना, तो वो बोल रही है कि मेरा मन हो रहा है कि मैं उसके पास भागूं, उसे बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रखूं क्योंकि उसकी माँ नहीं है, और उसे वो सब कुछ दूं दैट I will, जो मैं दे सकती हूँ वह सब मैं उसको देना चाहती हूँ। I'll care for him and feed him. I'll care for him, मैं उसकी केयर करना चाहती हूँ और मैं उसको फीड करना चाहती हूँ। फीड मतलब उसे खाना भी खिलाना चाहती हूँ क्योंकि उसकी माँ नहीं है। सो ये पोएट जो है ना वो सारी चीज़ें करना चाहती है जिससे उसे माँ की कमी महसूस ना हो, ठीक है। देन देखिए कब तक वो ऐसा करना चाहती है, until he is strong and bold. Until मतलब जब तक, जब तक कि ये LAMPKIN बड़ा ना हो जाए और वो स्ट्रॉन्ग ना हो जाए, और बोल्ड, बोल्ड मतलब बहुत ज़्यादा ब्रेव होना, बहुत ज़्यादा साहसिक हो जाना, मतलब उसके अंदर का डर ख़त्म हो जाना, इतना बड़ा हो जाना कि वो अपने आगे आने वाले सारी मुश्किलों को पार कर सके, ठीक है। तो वो इतना बड़ा होने तक का वो वेट करेगी। वो बोल रही है कि वो जब तक ये LAMPKIN इतना बड़ा ना हो जाए कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए और बहुत ज़्यादा बोल्ड हो जाए, तब तक जो है ये पोएट उसकी देखभाल करेगी, ठीक है। तो ये बोल रही है कि ऐसा वो इस, अ, LAMPKIN के साथ करना चाहती है, उसकी केयर करना चाहती है। क्यों? कारण यही है कि वो मदरलेस है और उसकी माँ नहीं है, ठीक है। तो ये पोएट जो है उसे उसकी केयर करना चाहती है एज अ मदर, एक माँ का प्यार पोएट जो है उसको देना चाहती है, ठीक है। तो यही आपका पोएम है, छोटा सा पोएम है देखिए, ठीक है। अब हम देखते हैं इसके बैक एक्सरसाइजेस। देखिए यहाँ पर वर्ड मीनिंग दिए हैं जो हमने पोएम में पढ़े थे, ठीक है। LAMPKIN मतलब छोटा सा लैम्प, देन फ्लीस मतलब वूली कोट, मतलब जो भेड़ का कोट होता है, उनका शरीर जैसा होता है वूल से भरा, तो उसको फ्लीस बोला है। शेल्टर मतलब उसे प्रोटेक्ट करना, उसे सहारा देना, उसका बचाव करना। देन रैप कवर करना। देन फेच मतलब to go and bring something, मतलब वही मैंने बताया था ना कि कुछ भी मैं उसके लिए लाने के लिए तैयार हूँ। देन बोल्ड मतलब ब्रेव, ब्रेव मतलब बिल्कुल निडर हो जाना, ठीक है, किसी से ना डरना, इतना बड़ा ना हो जाए जब तक LAMPKIN, तब तक वो उसको देखभाल करेगी। अब देखिए टिक द करेक्ट ऑप्शन, सही ऑप्शन पे आपको टिक करना है। द स्मॉल लैम्प इज, जो स्मॉल लैम्प है वो कहाँ रहती थी? देखिए अपॉन अ हिल, वो हिल में रहती थी ना, छोटे से पहाड़ के ऊपर, तो यहाँ पे टिक मारेंगे। देन नेक्स्ट देखिए द लैम्प इज विदाउट, देखिए लैम्प के पास क्या नहीं था, उसकी मदर नहीं थी, है ना, हिज मदर। सो आंसर है his mother to protect him. So lamb के पास मम्मी नहीं थी उसको प्रोटेक्ट करने के लिए। Next the poet will go and, the poet क्या करना चाहती थी? वो चाहती थी to take care of the lamb, वो जो है उस लैम्प की देखभाल करना चाहती थी, ठीक है, तो वो हम यहाँ पे मार्क करेंगे। देन लास्ट में देखिए आपको मैच करना है, यानी यहाँ पे जो है हाफ ऑफ सेंटेंसेस दिए हैं, सो उसके पूरे सेंटेंसेस से आपको इसे मैच करना है। देखिए द लैम्प इज, यहाँ पे कौन सा आएगा? द लैम्प इज, वो लैम्प कैसा था? विदाउट हिज मदर, ठीक, ठीक है, उसकी मम्मी नहीं थी। Then the poet will, poet क्या करेगा? Take care of the lamb, D से मिलाएंगे, पोएट जो है उस लैम्प की देखभाल करेगा। The lamp will be fed, lamp जो है, लैम्प को जो है खाना मिलेगा, किससे मिलेगा? बाय द पोएट, मतलब पोएट जो है लैम्प को खाना देगी। देन आफ्टर सम डेज, कुछ दिनों बाद क्या होगा? The lamp will become strong and brave, तो ये लास्ट सो ए से मिलाएंगे, क्योंकि कुछ दिनों बाद क्या होने वाला है, लैम्प जो है बड़ा हो जाएगा, वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और ब्रेव हो जाएगा। बस इतना ही है और इसी के साथ आपका ये पोएम भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। सो देखिए पोएम को जो है आपको बहुत बार गाना पड़ेगा, उसे याद करना पड़ेगा, ठीक है। सो बार बार इस पोएम को गाइए, याद करिए, आपके ओरल एग्जाम्स में पूछे जाएंगे, ठीक है। तो इतना ही है हमारा वीडियो भी। सो अब मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।